नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं। मैं हूं गरिमा भारती। बड़ी खबर निकल कर आ रही है BPSC से जुड़ी हुई छह सौ नवासी पदों के लिए ली गई छियासठवीं BPSC मुख्य परीक्षा का Result जारी हो गया है, जिसमें अठारह सौ से ज्यादा अभ्यर्थी सफल हुए हैं। अब इन अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। कुल मिलाकर छह सौ नवासी पद हैं जिनके लिए यह परीक्षा ली गई थी। छियासठवीं BPSC मुख्य परीक्षा का Result जारी हो गया है। आप अपनी स्क्रीन पर Result देख भी पा रहे होंगे। आप BPSC की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर Result को चेक कर सकते हैं। आपको बता दें कि अभी की ये बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जहां पर bihar लोक सेवा आयोग की ओर से छियासठवीं मुख्य परीक्षा का Result जारी कर दिया गया है। BPSC के संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने इसकी जानकारी पूर्व में ही दी थी कि आज किसी भी वक्त जो है Result जारी हो सकता है। हमने भी आपको बताया था, तो Result जारी हो गया है। मुख्य परीक्षा का जो परिणाम है वो जारी हो गया है। साथ ही सफल अभ्यर्थियों के लिए साक्षात्कार का कार्यक्रम अब जारी किया जाएगा। BPSC छियासठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के तहत रिक्तियों की कुल संख्या छह सौ नवासी है। इतने अधिकारी राज्य के अलग-अलग विभागों में बहाल किए जाने हैं। आपको बता दें कि छियासठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए BPSC की ओर से वर्ष दो हज़ार बीस में ही अधिसूचना निकाली गई थी। तब करीब सात सौ पदों के लिए चार लाख उनचास हजार चार सौ पचास आवेदन आयोग को मिले थे। आवेदन की प्रक्रिया ऑनलाइन माध्यम के जरिए पूरी की गई थी। इन पदों के लिए राज्य के पैंतीस शहरों में प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की गई थी। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर कि Result जारी हो गया है। प्रारंभिक परीक्षा में सफल उम्मीदवारों के लिए जुलाई दो हज़ार इक्कीस में मुख्य परीक्षा ली गई थी। आयोग की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक मुख्य परीक्षा में सामान्य वर्ग से तीन हजार चार सौ संतानवे, आर्थिक रूप से कमजोर श्रेणी से नौ सौ दो, एससी से पंद्रह सौ तीन, एसटी से अठहत्तर, अन्य पिछड़ा वर्ग से पंद्रह सौ छियासी, पिछड़ा वर्ग से ग्यारह सौ निन्यानवे एवं पिछड़ा महिला वर्ग से दो सौ बत्तीस अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए। आपको बता दें कि BPSC की ओर से जारी Result को आप आधिकारिक वेबसाइट पर देख सकते हैं। आयोग की आधिकारिक वेबसाइट W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot I N को खोलते ही होम पेज पर सबसे ऊपर आपको Result का लिंक दिखाई देगा। आप देख भी पा रहे होंगे स्क्रीन में जो सबसे ऊपर आपको दिख रहा है सिक्सटी सिक्स का Result जो है वो दिया गया है।
उसे आप क्लिक करें और आप अपना रोल नंबर ढूंढ सकते हैं। आपको बता दें कि किन किन विभागों को अधिकारी मिलने वाले हैं, तो गन्ना उद्योग विभाग, श्रम संसाधन विभाग, गृह विभाग, परिवहन विभाग, नगर विकास आवास विभाग, उपभोक्ता संरक्षण विभाग, गृह विभाग में कई सारे पद हैं, वाणिज्य एवं कर विभाग और इसके अलावे निर्वाचन विभाग को नए नए अधिकारी मिलने जा रहे हैं। कुल मिलाकर 1828 उम्मीदवार सफल हुए हैं। इस परीक्षा में कुल आठ हज़ार नौ सौ संतानवे उम्मीदवार बुलाए गए थे। इनमें से सात हज़ार दो सौ पचासी उम्मीदवार परीक्षा में शामिल हुए थे। सामान्य श्रेणी से सात सौ पचपन, ई डब्ल्यू एस से एक सौ उनहत्तर, एस सी से दो सौ निन्यानवे, एस टी से अट्ठारह, ई बी सी से तीन सौ उनचालीस, बी सी से एक सौ बिरानवे और बीसी महिला श्रेणी में छप्पन उम्मीदवार सफल हुए हैं। कुल मिलाकर 1828 उम्मीदवार। हमने आपको श्रेणीवार बताया कि किन किन श्रेणियों से कितने उम्मीदवार जो है वो सफल हुए हैं। कुल मिलाकर 1800 से ज़्यादा उम्मीदवार इस बार BPSC की मुख्य परीक्षा यानी कि छियासठवीं BPSC की मुख्य परीक्षा में सफल हुए हैं। अब इंटरव्यू को लेकर रूटीन जारी किया जाएगा और ये बताया भी जाएगा कि कब इंटरव्यू होना है, कहां पर किस तरह से अभ्यर्थियों को आना है। तो जितने भी अभ्यर्थी सफल हुए हैं उन्हें भविष्य के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। BPSC परीक्षा पास कर लेना बहुत बड़ी बात होती है, बहुत मेहनत का काम होता है। तो जितने भी उम्मीदवार सफल हुए हैं उन्हें Live Cities की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। Live Cities के साथ आप बने रहें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, साथ ही साथ हमें Twitter पर ज़रूर फॉलो करें। धन्यवाद।